जो भी लोग होमगार्ड भरती का इंतजार करें कि कब होगी होमगार्ड भरती तो यहाँ पर आप सभी के लिए बहुत बड़ी ख़बर है 42,000 होमगार्ड होंगे भरती, दो चणों में होगी भरती पर इच्छा चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा कैसे होगी भरती और पूरी जानकारी के लिए समय समय पर हम इस चैनल पर अपडेट देते रहते हैं सभी भरतीयों से सम्बंदित जानकारियों से सम्बंदित इसलिए सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो यहाँ पर हम देख लेते हैं क्या है पूरी जानकारी, दो चड़ों में होगी भरती, वर्तमान में प्रदेश में 76,000 से अधिक पूर्णकालिक होमगाड हैं लगभग, 75,000 ड्यूटी पॉइंट पर तैनाथ हैं इनमें से प्रतिवर्स लगभग, 4,000 होमगाड से वानेवत करने का लच लेकर कारिवाई करें और यहाँ पर देखेंगे तो युवाओं को रोजगार देने की मुहिम के तहट मुख्यमंत्री योगी आदेतनाथ जी ने 42,000 होमगाड की भरती के आदेश दिये हैं उन्होंने हजारों होमगाड के सेवा निवत होने के चलते भरती प्र प्रक्रिया सुरू हो सकती है जैसे ही भरती प्रक्रिया सुरू होगी कैसे हमको आवेदन करना है क्या होगी पूरी प्रक्रिया और चैन की प्रक्रिया क्या होगी इसके बिसे में भी हम अलग से एक वीडियो बना के आप तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे तो जरूब करिया ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके साथ ही होम गार्ड इसके साथ ही होम गार्ड को आपदा मित्र के रूप में तैनात करने के लिए नियमा वाली बनाने का भी निर्देश दिया होम गार्ड विभाग की समीच्छा के दौरान मुख्यमंत्री ने विवस्था और आपदा काल की इस्तित में होम गार्ड के स्वयम सेवकों की भूमिका कि साराना करते हुए कहा कि विभिन राजियों में भी उतर प्रदेश के होम गार्ड स्वयम सेवकों ने उत्रकेश्ट कार्य किया है इसके लिए उन्हें बेहतरिन सुविधायं भी मिलन दिये हैं यहां पर आप देखेंगे आपदा मित्रों को परशिच्छ्ण योगी जिने कहा कि आपदा प्रबंधन प्रादिकर्ण के माध्या अध्ययम से तैनात आपदा मित्र के रूप में हमारे पास पहले से ही दच पेयर पार मंश्चर मैं पावर हैं हम्में इनका सदुपयोग करना चाहिए आपदा मित्रों का प्रसिच्छन करवा कर उन्हें होमगार स्वयम सेवक के रूप में सेवा देने का आवसर दिया जाना चाहिए इस समंध में राज्य आपदा प्रबंदन प्रादिकरण से समन्वे स्थाफित करते हुए विविद प्रामर् पूरी जानकारी के साथ हम अगली वीडियो में मिलते हैं इसलिए आप सब्सक्राइब जरू करूपयार मिलते हैं अगली वीडियो में वीडियो को पूरा देखने की लिए आपका बहुत बहुत धन्वाद अगर वीडू अच्छा लगा हो तो लाइक करिया गा और अपने आज पास सभी लोगों के पास शेयर करना चाहिए तो शेयर भी कर सकते हैं वीडियो को पूरा देखने के लागत बहुत बहुत धन्दावाद